हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। ICC men's T twenty world cup के लिए Pakistan Squad का ऐलान कर दिया गया। पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट को बेसब्री से इंतज़ार था कि कौन से खिलाड़ी Australia में T20 World Cup के लिए सिलेक्ट होंगे। तो आप सबको बताता चलूं कि एशिया कप में जो Pakistan Team स्क्वाड था वही स्क्वाड जो है वो T20 World Cup के लिए आज सेलेक्ट किया गया है। कोई चेंजेस नहीं की गई। हाँ, रिजर्विंग जो प्लेयर्स हैं उनमें चेंजेस की गई हैं। तो मैं आपको बताता चलूं कि बाबर आजम कप्तान, शादाब खान नायब कप्तान, आसिफ अली, हैदर अली, हारिस रऊफ, इफ्तिखार अहमद, खुशदिल शाह, मोहम्मद हुसनैन, मोहम्मद नवाज़, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद वसीम जूनियर, नसीम शाह, शाहीन शाह आफरीदी, शान मसूद को जो है वो वापसी उनकी की गई है टी ट्वेंटी में। तो शान मसूद जो है वो पंद्रह रुकनी स्क्वाड में शामिल हुए हैं। उनके साथ साथ उस्मान कादिर हैं और ट्रैवलिंग रिजर्व्स में फ़खर ज़मान को रखा गया है। उनके साथ साथ मोहम्मद हारिस जो कि विकेट कीपर बैट्समैन हैं उनको रखा गया है और साथ साथ मीडियम पेसर फास्ट बॉलर हैं शाहनवाज दानी, उनको भी ट्रैवलिंग रिज़र्व में रखा गया है। तो ये टीम है जो एशिया कप भी खेली है और तमाम मैनेजमेंट और चीफ सेलेक्टर को एतमाद में लेने में कामयाब हुई। चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम का कहना था कि टीम ने बहुत बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी, तमाम खिलाड़ियों ने इंडिविजुअली भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी, इसलिए हमें यकीन है कि यही टीम जो है वो हमें बड़े बड़े टूर्नामेंट्स जितवाएगी। तो शान मसूद जिनकी डोमेस्टिक क्रिकेट में बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी, काउंटी इंग्लैंड में उन्होंने खेली, बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी, डिफरेंट लीग्स में उनकी बड़ी अच्छी कारकर्दगी देखने के बाद चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम ने शान मसूद को जो है वो ICC men's T twenty world cup के लिए टीम में शामिल कर लिया है। उससे पहले इंग्लैंड के साथ Pakistan Team सात टी ट्वेंटी मैचेस खेलेगी, उसके लिए फ़खर ज़मान को आराम दिया गया है घुटने में इंजरी की वजह से, और शाहीन शाह अफरीदी जो है वो T20 World Cup के लिए सिर्फ अवेलेबल होंगे, उनकी जगह इब्रार को जो है वो शामिल किया गया। उनके साथ साथ अगर बात करें तो इंग्लैंड सीरीज़ के बाद पाकिस्तान उससे पहले एक ट्राई नेशन सीरीज़ खेलेगी न्यूजीलैंड में। पाकिस्तान, बांग्लादेश और न्यूजीलैंड, ये एक ट्राई नेशन सीरीज़ होगी न्यूजीलैंड में वर्ल्ड कप से पहले। तो यही टीम न्यूजीलैंड में ट्राई सीरीज़ खेलेगी और वहाँ से यही टीम जो है वो ICC men's T twenty world cup के लिए Australia पहुंचेगी। दो रोज़ पहले इंडियन क्रिकेट टीम का भी स्क्वाड का ऐलान हो चुका था। अगर कंपैरिजन किया जाए तो अब जो टीम्स हैं वो दोनों टीम्स बैलेंस हैं, दोनों टीम्स में अच्छी कारकर्दगी दिखाई एशिया कप में। तो अगर कंपेयर किया जाए तो पाकिस्तान में आप देख सकते हैं कि ये पाकिस्तानी टीम स्क्वाड है तो दूसरी तरफ इंडियन क्रिकेट टीम का स्क्वाड है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम में T20 World Cup के लिए शाहीन शाह अफरीदी की वापसी हुई है तो उसके साथ साथ इंडियन क्रिकेट टीम में जसप्रीत बुमराह की वापसी हुई है। इंडियन टीम की अगर बात करें तो रोहित शर्मा कप्तान, के एल राहुल वाइस कप्तान, विराट कोहली हैं, सूर्या कुमार यादव, दीपक हुड्डा, ऋषभ पंत जो कि विकेट कीपर बैट्समैन है, उनके साथ साथ दिनेश कार्तिक को भी विकेट कीपर बैट्समैन साथ रखा गया है। हार्दिक पांड्या है, अश्विन है, चहल, अक्षर पटेल है, जसप्रीत बुमराह और भुवनेश्वर कुमार, हर्षद पटेल, उसके साथ अर्शदीप सिंह जो कि एशिया कप में भी स्क्वाड का हिस्सा थे। कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको इंडियन क्रिकेट टीम का स्क्वाड ज़्यादा मजबूत लग रहा है या पाकिस्तानी टीम का स्क्वाड ज़्यादा मजबूत लग रहा है। तो दोनों टीमों का जो एशिया कप में स्क्वाड था वही तकरीबन तकरीबन वही स्क्वाड T20 World Cup के लिए सिलेक्ट हुआ है, वही लड़के T20 World Cup खेलेंगे। तो आपके मुताबिक कौन सी टीम का पलड़ा भारी है, किसकी टीम इस वक्त आपको पेपर पर मजबूत नज़र आ रही है? एशिया कप में हमने देखा इंडिया पाकिस्तान के दो मैच हुए थे, एक इंडिया जीत गया तो एक पाकिस्तान जीत गया। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और Urdu Leaks को सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल सके। मैं आपको ट्राई नेशन सीरीज़ है, इंग्लैंड सीरीज़ है या Australia में ICC Men's T20 World Cup के बारे में अपडेट करता रहूँगा। अपना बहुत ख्याल रखें।